Please like subscribe and press bell icon for all notification.
यहाँ पर हमें दो सीरीज ए एन और बी एन दे रखी है, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं ए एन और बी एन दोनों ही ऑल्टरनेटिव या ऑल्टरनेट सीरीज हैं। अब आपको ए एन और बी एन की कन्वर्जेंस बतानी है कि वो एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट हैं या कंडीशनली कन्वर्जेंट हैं, दोनों की ही। तो सबसे पहले मैं एक एक सीरीज की कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस चेक करूंगा। तो सबसे पहले ए एन के लिए मैं चेक करता हूँ। ए एन की कन्वर्जेंस चेक करने के लिए सबसे पहले मैं ए एन सीरीज को लिख लेता हूँ। तो ए एन सीरीज जो दे रखी है मुझे, वो दे रखी है summation minus one raise to the power n into n upon two raise to the power n. ये मुझे एक ऑल्टरनेट सीरीज दे रखी है। तो सबसे पहले मैं इसको पॉजिटिव टर्म सीरीज बनाता हूँ। पॉजिटिव टर्म सीरीज के लिए मैं U N लिखता हूँ। U N क्या हो जाएगा, n upon two raise to the power n. अब अगर ये सीरीज, सीरीज U N अगर कन्वर्ज करती है तो इसका मतलब होगा कि एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट होगी ए एन। तो इसमें मैं, क्योंकि एन इन्वॉल्व है पावर में, मैं रूट रूट टेस्ट अप्लाई करता हूँ। तो मुझे लिखना होगा limit U n raise to the power one upon n. क्या ये लिमिट लेस देन वन आ रही है? अगर यस तो ये एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो चेक करते हैं, n raise to the power two, n upon two raise to the power n raise to the power one upon n, और मुझे इसकी लिमिट चेक करनी है जब एन इन्फिनिटी को टेंड्स करता हो। अगर मैं इसको लिखता हूं तो मैं इसको लिख सकता हूं limit n raise to the power one upon n, और ये हो जाएगा टू। मुझे चेक करना है जब एन इन्फिनिटी को करेगा ये होगा वन अपॉन टू। यस, इसकी लिमिट लेस देन वन है, इसका मतलब हुआ series a n absolute convergent है। Absolute convergent means finally convergent है। अब हम सीरीज बी एन के लिए चेक करेंगे। तो सबसे पहले जो सीरीज बी एन दे रखी है वो है summation minus one raise to the power n upon log n plus one. इसके लिए मैं U N लिखता हूं, यानी कि पॉजिटिव टर्म सीरीज में अगर इसको बनाऊंगा तो उसके लिए U N क्या होगा, one upon log n plus one. और इसके लिए अगर मैं ये सीरीज को चेक करूं पॉजिटिव टर्म सीरीज कि क्या ये पॉजिटिव टर्म सीरीज कन्वर्ज करती है या डाइवर्ज करती है, अगर ये कन्वर्ज करती है तो इसका मतलब एब्सोल्यूट कन्वर्ज करेगी, लेकिन अगर ये डाइवर्ज करती है तो मैं इसको लिखूंगा कंडीशनली कन्वर्जेंट।
तो मैं यहाँ पर इसको चेक कर रहा हूँ कि पॉजिटिव टर्म सीरीज क्या कन्वर्ज कर रही है या नहीं। इसके लिए सबसे पहले मैं जो u n दे रखा है उसको लिखता हूँ। U n क्या है, one upon log n plus one, और इसको मैं लिख सकता हूँ ये ग्रेटर देन होगा वन अपॉन एन प्लस वन से। क्यों होगा? क्योंकि log x लेस देन होता है x से for all x greater than, for all x greater than one. अगर मैं रेसिप्रोकल लेता हूँ one upon log x greater होगा वन अपॉन एक्स, इस चीज को मैंने यूज किया है। और ये जो वन अपॉन एन प्लस वन है ये अप्रोक्सीमेट है वन अपॉन एन के, और वन अपॉन एन सीरीज जो है वो आपकी डाइवर्जेंट है। अगर ये डाइवर्जेंट है तो ये वाली सीरीज भी आपकी डाइवर्जेंट होगी बाय कंपैरिजन टेस्ट, यानी कि सीरीज u n आपकी डाइवर्जेंट आ गई, यानी कि जो हमारी सीरीज बी एन है वो कंडीशनली कन्वर्जेंट होगी। अब हम देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन आपका ट्रू होगा। तो ऑप्शन ए में कहा है कि ए एन एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट होगी but B N is conditionally convergent. Option B आपका ट्रू होगा, ऑप्शन ए आपका रॉन्ग होगा क्योंकि बी एन कहा है कि एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट है। ऑप्शन बी इज राइट की। हमें पार्शियल डेरिवेटिव निकालने हैं जीरो जीरो पर, तो सबसे पहले partial derivative with respect to x निकालेंगे एफ का, उसको हम लिख सकते हैं partial derivative of f with respect to x at zero zero, और इसको लिमिट के फॉर्म में हम लिख सकते हैं limit h tends to zero f zero plus h comma zero minus f zero zero divided by h. इसको मैं लिख सकता हूँ लिमिट h tends to zero और ये हो जाएगा f h comma zero minus f zero comma zero divided by h. अगर मैं इसको इवेल्युएट करता हूँ तो एफ एच कॉमा जीरो का जो वैल्यू होगा वो आएगा h into square root h square upon mod h into h. ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और आपका चल रहा था लिमिट h tends to zero. यहाँ से आपको मिलेगा limit h tends to zero mod, mod h upon mod h, और ये मोड एच से मोड एच कैंसिल आउट हो जाएगा और फाइनली आपको लिमिट वन मिलेगा। एक्चुअली मैंने square root of h square इसका जो वैल्यू होता है वो मोड एच के इक्वल होता है, ना कि एच के इक्वल, ये याद रखेंगे।
यहाँ से पार्शियल डेरिवेटिव जिसको मैं f x at zero zero लिख सकता हूँ वो आया मेरा वन। अब मैं partial derivative of f with respect to y निकालूंगा, यानी कि f y at zero zero, और इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ partial f with respect to y at zero zero. Limit के फॉर्म में मैं इसको लिखूंगा limit k tends to zero f of zero comma zero plus k minus f at zero zero divided by h, और इसको मैं लिख सकता हूँ limit k tends to zero f zero comma k, और एफ जीरो जीरो का वैल्यू जीरो हो जाएगा डिवाइडेड बाय यहाँ पर के रहेगा नीचे k, it means zero upon k और इसका लिमिट हो जाएगा जीरो। हमें फाइंड आउट करना था f x at zero zero plus f y at zero zero, इसका वैल्यू जो कि मिला हमें वन प्लस जीरो फाइनली वन। इस तरह ऑप्शन सी करेक्ट की होगा। तो यहाँ पर हमें इस ट्रिपल इंटीग्रल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और आप यहाँ पर देखिए जो इंटीग्रल की लिमिट है वो क्या दे रखी है, जीरो से वन, जीरो से एक्स स्क्वायर और जीरो से वाई। तो अपर लिमिट में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक्स और वाई वेरिएबल यूज किए गए हैं, यानी कि आपको सबसे पहले इसको इंटीग्रेट करना होगा विद रिस्पेक्ट टू जेड। तो इसको इंटीग्रेट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू जेड, तो हमें क्या मिलेगा y z plus two z square upon two, और जेड की जो लिमिट है वो जीरो से वाई है। अब गिवन एक्सप्रेशन को जो यहाँ से ऑब्टेन हुआ है आपको जीरो से एक्स स्क्वायर और जीरो से वन ये इसकी लिमिट रहेगी, dy dx इसको हमें फर्दर इंटीग्रेट करना होगा। यहाँ से हमें एक्सप्रेशन मिलेगा y square plus y square और यहाँ पर मैं लिखूंगा dy dx, limits आपकी सेम रहेगी जीरो से वन और जीरो से एक्स स्क्वायर। ये हो गया है two y square. Two y square का जब मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो मुझे मिलेगा two y three, two y three upon three और इसकी लिमिट रहेगी जीरो टू एक्स स्क्वायर और उसको इंटीग्रेट करना होगा zero to one d x. इसको जब मैं फर्दर इंटीग्रेट करूंगा तो टू अपॉन थ्री मैंने आउटसाइड लिया, y की पावर सिक्स हो जाएगी यानी कि y raise to the power seven upon seven, इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा और लिमिट रहेगी जीरो टू वन। इसको फर्दर लिमिट रखने पर मुझे क्या मिलेगा two upon 21, यानी कि इस प्रॉब्लम का जो ऑप्शन है बी सही है। सी बाउंड्री है इस रीजन की और यहाँ पर हमें जो कर्व लेना है वो काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेना है और इस इंटीग्रल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले इसको आप कंपेयर कराइए m d x plus n d y से, और जब आप कंपेयर कराएंगे यहाँ पर तो m की वैल्यू आपको मिलेगी y और n की वैल्यू मिलेगी आपको 2x। अब आप यहाँ से इसके पार्शियल डेरिवेटिव निकाल लीजिए, यानी कि partial m with respect to y ये हो जाएगा 1 और partial n with respect to x ये आपको मिलेगा 2। ग्रीन थोर-, ग्रीन थ्योरम का आप इसमें यूज करेंगे तो ये जो सिंगल इंटीग्रल है यानी कि line integral m d x plus n d y ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका डबल इंटीग्रल में, और यहाँ पर इसका जो इंटीग्रेंड होता है partial n with respect to x minus partial m with respect to y d x d y. अब हमें लिमिट यूज करना होगा, तो जो y की लिमिट है वो माइनस वन से वन है और x की लिमिट है 0 से 1 माइनस वाई स्क्वायर। डिफरेंस जो है partial n with respect to x minus partial m with respect to y, यहाँ से आपको मिलेगा 1, सो dx dy। Now इस डबल इंटीग्रल को हमें सॉल्व करना होगा, तो फर्स्ट डिफरेंस आएगा अपर और माइनस लोअर लिमिट ये, और इसको फर्दर हमें इंटीग्रेट करना होगा वन एक्स के रेस्पेक्ट में ओवर दिस इंटीग्रल। तो यहाँ से हमें मिलेगा y minus y cube upon three और लिमिट होंगी माइनस वन से वन। इसमें लिमिट पुट करने पर जो हमें एक्सप्रेशन मिलेगा या वैल्यू वो फोर अपॉन थ्री मिलेगी। इस तरह आपका ऑप्शन डी करेक्ट है। यहाँ पर जी एक cyclic group दे रखा है जिसका ऑर्डर 24 है और हमें number of group isomorphism of G on to itself find out करना है। तो इसको किस तरह से करेंगे, क्योंकि जी एक फाइनाइट एंड cyclic group है और कोई भी cyclic group क्या तो Z और Zn इसके आइसोमॉर्फिक हो सकता है, लेकिन ग्रुप का ऑर्डर फाइनाइट है, इसका मतलब ये जो G है ये Zn के आइसोमॉर्फिक होगा। हमें निकालने हैं number of isomorphism from G to on to itself, G से G पर निकालने हैं जो ऑन टू हो, ऑन टू आइसोमॉर्फिज्म।
और जी जो है वो जेड एन के आइसोमॉर्फिक हो गया, क्योंकि सेम ग्रुप है इसलिए हम इसको ऑटोमॉर्फिज्म भी कह सकते हैं। यानी कि अब क्वेश्चन इस तरह ट्रांसलेट हो गया है कि कितने टोटल ग्रुप ऑटोमॉर्फिज्म होंगे जो जी से जी पर डिफाइन है। और इसको हम लिख सकते हैं ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ जेड एन, क्योंकि जी क्या है, जेड एन के आइसोमॉर्फिक है। तो ऐसे कितने ऑटोमॉर्फिज्म होंगे, ऑटोमॉर्फिज्म होंगे ओवर जेड एन। और हम जानते हैं ये किसके आइसोमॉर्फिक होते हैं, ये आइसोमॉर्फिक होता है यू एन के, क्योंकि automorphism of Z N is isomorphic to U N. और इस सेट को जो ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ जेड एन को कंटेन करता है उसकी कार्डिनलिटी इक्वल होगी कार्डिनलिटी ऑफ यू एन। और यू एन की कार्डिनलिटी हम कैसे निकाल सकते हैं, फाई एन, यानी कि आइलर फाई फंक्शन की हेल्प से। अब यहाँ पर एन का वैल्यू 24 है, तो यानी कि हमें फाइव ट्वेंटी फोर की वैल्यू फाइंड आउट करना होगा। फाइव ट्वेंटी फोर का जो वैल्यू है उसको, क्योंकि 24 को हम लिख सकते हैं two raise to the power three into three raise to the power one, यानी कि फाइव ट्वेंटी फोर, फाइव ट्वेंटी फोर किस तरह से होगा, 24 into one minus one upon two, one minus one upon three, और यहाँ से हमें मिलेगा 24 into half into two by three. Two से टू कैंसिल आउट हो जाता है, थ्री से ट्वेंटी फोर एट टाइम्स, यानी कि 8 ऐसे ग्रुप आइसोमॉर्फिज्म होंगे जो जी ऑन टू इटसेल्फ है। Option B is correct. हमें एक एस ओरिएंटेड सरफेस दे रखा है x square plus y square plus z square equals to one से, और एन कैप एक पॉइंटिंग यूनिट नॉर्मल दे रखा है आउटवर्ड। हमें यहाँ पर एक वेक्टर फील्ड एफ दे रखा है, मैं इसके ऊपर वेक्टर लगा देता हूँ जिसको रिप्रेजेंट किया गया है x hat x i hat plus y j hat plus z k hat से, और हमें वैल्यू निकालनी है इस double integral over the surface S F dot n cap d S. और ये जो डबल इंटीग्रल है यानी कि इसको हम फ्लक्स कह सकते हैं, ये जो फ्लक्स है इसको हम इवेल्युएट कर सकते हैं volume integral of the divergence of F under the surface V। तो इसको निकालने के लिए मैं यहाँ पर सबसे पहले डाइवर्जेंस ऑफ यानी कि divergence of F find out करूंगा, dot product of nabla with F, और ये मुझको मिलेगा 3 इसको मैं यूज करूंगा volume integral over V three into d V, three outside लिया मैंने, और वॉल्यूम इंटीग्रल क्योंकि यहाँ पर जो सरफेस दे रखा है ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये आपका एक स्फीयर को ही रिप्रेजेंट करता है, और स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, four upon three pi r cube. यहाँ पर जो रेडियस है वो वन है तो मैंने इसको वन यूज किया, तो यहाँ से मुझे एंटायर वॉल्यूम से ये एक्सप्रेशन मिलेगा वन क्यूब, और यहाँ से थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा फोर पाई। इट में इसका मतलब ये हुआ कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट होगा। और हमें एक फंक्शन f दे रखा है जो zero to infinity open interval zero to infinity से आर पर डिफाइन है, और ये डिफरेंशिएबल फंक्शन है, और यहाँ पर f प्राइम एक्स स्क्वायर ये दे रखा है वन माइनस एक्स क्यूब, और ये ट्रू है सभी x के लिए जो ग्रेटर देन जीरो है। एफ वन की जो वैल्यू है वो जीरो है, तब हमें एफ फोर का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले जो हमें एक्सप्रेशन गिवन होते हैं, जैसे कि function f x equals to two x square plus one, suppose करो ये कोई फंक्शन है, तो यहाँ पर इनपुट और जो आउटपुट है सेम वेरिएबल में रिप्रेजेंट होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर इनपुट एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर एक्स क्यूब यानी कि एक्स में है। तो सबसे पहले हमें इसको सेम करना होगा, तो मैं इसको कैसे कर सकता हूँ, f prime x square equals to one minus x square raise to the power three by two. Power से ये टू पावर कैंसिल हो जाएगी, तो ये फिट है x ग्रेटर देन जीरो के लिए, सभी चीज़ों के लिए ट्रू है। अब मैं यहाँ पर एक्स स्क्वायर को y से रिप्लेस कर देता हूँ, तो मैं इसको लिख सकता हूँ f prime y equals to one minus y raise to the power three by two. तो अब मुझे अगर यहाँ से एफ वाई चाहिए तो मुझे इसको इंटीग्रेट कराना होगा, तो मुझे मिलेगा इंटीग्रेट कराने पर f y equals to y minus two upon five और y raise to the power five upon two, ये मिले मुझे मिलेगा plus c, constant of integration मैंने इसमें ऐड किया। अब यहाँ पर जो गिवन वैल्यू थी एफ वन इक्वल्स टू जीरो, वो मैं इसमें यूज करूंगा, तो यहाँ पर हो जाएगा zero equals to one minus two upon five plus c. This implies c का जो वैल्यू आएगा यहाँ से हमें मिलेगा माइनस थ्री अपॉन फाइव, और ये वैल्यू इस इक्वेशन में यूज किया जाएगा, तो ये हो जाएगा f y equals to y minus two upon five y raise to the power five upon two minus three upon five. अब मुझे जो वैल्यू चाहिए था वो एफ फोर का वैल्यू चाहिए था, इसमें फोर पुट कर दीजिए वेरिएबल की जगह, f four equals to four minus two upon five, four की पावर Five upon two minus three upon five. यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करने से मुझे क्या मिलेगा, फोर की पावर हाफ यानी कि टू और टू के पावर फाइव यानी कि थर्टी टू। तो ये मुझको मिलेगा four minus sixty four upon five minus three upon five. Five four जा twenty, it means minus forty four upon five minus three upon five, it means minus forty seven upon five मेरा आंसर होगा और ये आंसर आपको ऑप्शन ए में देखने को मिलता है। यहाँ पर एक Matrix ए दे रखा है जिसका साइज एन बाई एन है, यानी कि वो एक स्क्वायर Matrix है और उसके जो एंट्रीज हैं वो रियल एंट्रीज हैं। साथ ही साथ जो ए Matrix है वो A square equal to A को सेटिस्फाई कर रहा है और यहाँ पर जो रैंक दे रखी है वो ए माइनस आइडेंटिटी Matrix की एम है। एम ये नहीं बताया गया है कि वो क्या है और साथ ही साथ आपको निकालना है नलिटी ऑफ ए। तो नलिटी ऑफ ए और यहाँ पर रैंक दे रखी है तो कहीं ना कहीं हम इसमें Rank-nullity theorem का यूज करेंगे। तो नलिटी ऑफ ए इसको निकालने के लिए हम यूज करेंगे n minus rank of A. अब हमें रैंक ऑफ ए चाहिए होगी, इसको कॉल कर देते हैं इक्वेशन वन। रैंक Matrix ए की चाहिए हमें और हमें दे रखा है A square equal to A और ये जो डेफिनेशन होती है या कंडीशन होती है आइडेम्पोटेंट Matrix के लिए होती है। आइडेम्पोटेंट Matrix हो गई और आइडेम्पोटेंट Matrix के लिए हम जानते हैं कि इसका कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल क्या होगा, क्योंकि Cayley-Hamilton theorem से हम ये जानते हैं कि कोई भी Matrix अपने कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है तो इसकी जो पॉसिबल कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है x square equal to x होगा और हम लिख सकते हैं x square minus x equal to zero और ये इम्प्लाई करेगा x x minus one equal to zero और यहाँ से x जो है वो ज़ीरो और वन आ गए हैं, यानी कि इस कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के दो रूट हमारे पास ज़ीरो और वन है और यही रूट्स हमें, हम इनको Eigenvalues कहते हैं। और सम ऑफ Eigenvalues होता है वो ट्रेस होता है, तो ट्रेस ऑफ ए जो है उसमें सिर्फ ज़ीरो का कोई रोल नहीं होगा, उसमें सिर्फ वंस का रोल होगा, यानी कि वंस का जो सम है वही ट्रेस हो जाएगा। तो हम यहाँ से एक बात तो ये लिख सकते हैं या कंसेप्ट को हम यूज कर सकते हैं। कंसेप्ट ये है कि आइडेम्पोटेंट Matrix के लिए जो ट्रेस ऑफ ए है और जो रैंक है वो क्या है, सेम होती है। क्यों? क्योंकि रैंक होती है number of non zero eigen values और यहाँ पर जो ट्रेस है, ट्रेस में कंट्रीब्यूशन सिर्फ वन वंस का है, तो यहाँ पर trace of A equal to rank of A.
ट्रेस ऑफ ए जितना होगा उतना ही उस Matrix का रैंक होता है। आइडेम्पोटेंट Matrix के लिए हम ये बात कह सकते हैं। अब हम इक्वेशन वन का यूज़ करेंगे। इक्वेशन वन में जो हमें नलिटी ऑफ ए निकालना था वो क्या था, n minus rank of A. और अभी हमने देखा कि जो रैंक है उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं ट्रेस से, क्योंकि ए जो है आपका आइडेंटिटी Matrix है, तो n minus trace of A. अगर आइडेंटिटी Matrix है तो उसका जो ट्रेस है, इसका ट्रेस होता है n, तो n को भी हम चेंज कर देते हैं ट्रेस ऑफ आइडेंटिटी Matrix से माइनस ट्रेस ऑफ ए। अब हमें ये इक्वेशन मिल गई है और ट्रेस जो होता है वो लीनियर फंक्शन होता है, तो हम इसको लिख सकते हैं trace of I minus A equal to this. अब हमें जो गिवन है वो दे रखा था rank of A minus I equal to M, यानी कि कहीं ना कहीं हम इसमें रैंक को यूज करेंगे। और यहाँ पर ये भी देखें कि यहाँ पर आई माइनस ए है और यहाँ पर ए माइनस आई है, तो इन दोनों को भी हमें ध्यान में रखना है। यानी कि ट्रेस जो है इसको हम मैं लिख सकता हूँ rank of I minus A, और rank of I minus A जो है ये सेम होगा rank of A minus I के, और rank of A minus M जो दे रख आई दे रखा था वो एम दे रखा था, यानी कि नलिटी ऑफ ए जो है वो किसके इक्वल आई है, एम के। यहाँ पर अगर एम को कोई फिक्स वैल्यू या नंबर दे दें तो वो इसकी नलिटी हो जाएगी, यानी कि अगर एम यहाँ पर टू होता तो इसकी Matrix की जो नलिटी है वो भी टू होती।